हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल वास्तु सपने और भविष्य में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे mulank 8 की। तो चलिए शुरू करते हैं। जिन भी व्यक्तियों का जन्म महीने की 8, 17 और 26 तारीख को होता है, उनका mulank 8 होता है। mulank 8 का स्वामी ग्रह शनि होता है। इनके जीवन पर शनि का प्रभाव रहता है। शनि सभी ग्रहों में धीरे-धीरे चलने वाला ग्रह होता है। उसी प्रकार mulank 8 वाले लोग भी अपने जीवन में धीरे-धीरे सफलता प्राप्त करते हैं। ये लोग स्वभाव से गंभीर, शांत और निश्चल प्रवृत्ति के होते हैं। ये लोग प्राय कम ही बोलते हैं और अपनी बात को दूसरों के सामने प्रकट नहीं करते हैं। इन्हें भीड़-भाड़ में जाना पसंद नहीं होता है और अकेले ही जीवन जीने में यकीन रखते हैं। ये लोग परिश्रमी होते हैं, पर ज़्यादा शांति से काम करने की प्रवृत्ति कभी-कभी परेशानी का कारण बन जाती है। दूसरे लोग आपके कार्यों को अधिक महत्व नहीं देते हैं और कभी-कभी तो काम आप करते हैं और क्रेडिट कोई और ले जाता है। इन लोगों को कोई भी चीज़ आसानी से नहीं मिलती है। हर चीज़ के लिए इन्हें संघर्ष करना पड़ता है। इन्हें शिक्षा भी मुश्किल से प्राप्त होती है और कभी-कभी तो इच्छा शक्ति की कमी के कारण शिक्षा भी अधूरी रह जाती है। ये लोग अपने जीवन में या तो अत्यंत सफल हो जाते हैं या तो अत्यंत असफल हो जाते हैं। ये लोग मुसीबत से डरते नहीं हैं और उसका दृढ़ता से सामना करते हैं। इनका अपने पिता के साथ विचारों में मतभेद होता है और इनके मित्र भी कम ही होते हैं। इनके गृहस्थ जीवन में कोई ना कोई परेशानी आती रहती है और पति पत्नी में अनबन बनी रहती है। ये लोग धन संग्रह करने में अच्छे होते हैं और फिजूल खर्च बिल्कुल भी नहीं करते हैं। ये धीरे-धीरे काफ़ी धन भी इकट्ठा कर लेते हैं। ये लोग जिद्दी भी होते हैं और अपने कार्य को मनवाने के लिए हर संभव प्रयास करते हैं। इन्हें जीवन में कोई न कोई स्वास्थ्य की समस्या बनी रहती है। किडनी, आंतों में विकार, श्वसन तंत्र, पेट, रक्त तथा त्वचा से संबंधित समस्याएं हो सकती हैं। इन लोगों को शनि ग्रह की उपासना करनी चाहिए। इनके शुभ दिन बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार तथा शनिवार हैं। इनके शुभ रंग नीला, काला और गहरा भूरा होता है। इन रंगों का प्रयोग इन लोगों को ज़्यादा करना चाहिए। 3, 4, 5, 7 और 8 मूलांक वाले इनके अच्छे मित्र होते हैं। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो please like, share and subscribe ज़रूर कीजिए।